है अज़ आया था उस पेशन का हाई अरुन हाई अरे तुमने फिर से गाड़ी बदल दी थी ट्रिपल नाइन वन नाइस नंबर है यू बिट लेट उस बी ट्वेंटी सेवन के पेशन्ट का इंटरनल टेस्ट भी है बीपी पुल्स रेट मॉनिटर करने के लिए मिने शांता सिस्टर को बोल दिया है की पनाय ओन देम ओक है क्या कि वो डॉक्टर है देखकर तो कोई कुछ नहीं लगता आप जो हमेशा ये कोट और टाइप पहनते हैं क्या इससे डॉक्टर वाल एटिट्यूड जलगता है विमारी ठीक करना सब कुछ थोड़े डॉक्टर का एटिट्यूड भी तो होना चाहिए नई जनरेशन है उनके अपनी सोच है जाने दीजिए फिर तो बाना पड़ेगा तुम्हारे जैसे लोग यूससों सपोर्ट करते हैं इसलिए वो लोग अलगी दुनिया में जीते हैं अधारी डॉक्टर आइम लेट अर्योगे विच्फलोर इस डॉक्टर विच डिपार्टमेंट ओंकोलोजी डिपार्टमेंट ओ आई यू फ्रोम इंडिया यह यू तमिल नारू मदरेए दिस्ट्रू के नाइस डॉक्टर आप तमिल में बात करते हैं हाँ जरूर मैंने बहुत तमिल मूवीज देखी हैं मुझे इंग्लिश बोलन जूर्य बहुएं मुझे व्यूदर ओंकोलोजी अपए मंचावार्टमेंटर अबंट रॉक्टर अधर इंडर्टमेंटर जूंटर इंग्यू बड़ कुम एप लक्या एसे ौप प नार्टमेंटर व्यू कोन बोलिख्ध कम आप दॉर्च वाज पिप प्रिय का बीशन बतायों सिर्थ किया सोब्टाइब दो अच्छी तो नहीं है बता इन्छा बेस्टी आप कर दू पॉर्टी इजन सब्पूर्टी करें यूर्यो ने सब्टाइब करें यह मैदम इसने इनगे को दिया देख विल बनार्ष तो आपको सब हिंदी में समझाता हूँ वो लोग आपकी ड्यूटी के बारे में कुछ बोल रहे आपकी हिंदी तो बहुत अच्छी है आप हिंदी में इतनी अच्छी बात कर सकते हैं मुझे अभी पता चल रहा है फिर भी मैं आपकी हिंदी टेस्ट करती हूं क्या मैं एक सवाल पूछो अहां पूछो ना चीटी के मुँसे छोटा मुँवाला वो जीव कौन सा है यह क्या है चीटी होती है ना चीटी एंट बॉली न, सर, यह चीती है न, उसके मुूसे छोटा क्या है। मुझे नहीं पता, सर, बता की जाओ, मैं नहीं जानता, सर, बहुत छोटा सा सवाल है, डॉक्टर, आज पूरे दिन सोचे और कल बताईए मुझे, बाई बाई अरी चलू क्या पर चीती के मुझे छुटा क्या होता है अरे क्या बात है एकदम कॉर्पोरेट लुक है ज्यादा मत बोलो वहाँ इस तरह का ट्रेस पहनने वाला मैं अक्यला यूँ ओ आर्ती चतुरवेदी नीली मारोय अमेलिया ये सब क्या है मानना पड़ेगा कोई याद लगी है नहीं ज्यादा उड़ मत तुम्हें इस तरह से बुर्ष खलीफा में शादी करके फ्लैट मिलना बीवी के साथ मज़े कर पाना मेरे जैसा एक डीसिंट जेंटलमेन तुम्हारा रूममेट होना ये सब किस्मत वालों को मिलता है हाँ सबके किस्मत ऐसी नहीं होती ये क्या है एक जैसी प्यार की बात है दोनों तरब से लगता कोई लव का चक्कर है देरा कि इसे क्या हो गया है कही न कहीं जरूर कोछ होने बाला है है जरा सुन बशीर चीटी के मुझे छोटा क्या होता है क्या तुम्हें पता है है तो बता ना तू सिगरेटी पी रहा है कि उसमें कुछ और है जानोगी क्या दिल की हालत तीर चला है इश्क इवाड़त रंग भरे हैं जीमन में यहीं होता है मुखबट में तो फाइनली तुझे किसी से प्यार हो गया है कुछ बोल नहीं सकता हूं लेकिन रोज की काटों में फूल जैसी एक लड़की खिल खिल आती है तो दिल में कुछ होता है तुछ यह प्यार की विमारी की लाज करने में क्या दिक्कत अगर एक तरीके से सोचा जाए तो थोड जाए नहीं बिलेगा समझाना चलता हूं हां मैं सही कह रहा हूं उस दिन मुझे बड़ा अजीब से लगा हां लेकिन कोई बात नहीं है यह तो होता रहता है नहीं हुं टडग गुड मॉर्निंग लक्ष्मी गुड गुड मॉर्निंग डॉक्टर लक्ष्मी कल रात को मुझे नीद नहीं आई क्या हूं दॉक्टर दुबई में भी मच्छर है क्या नहीं मच्छर नहीं छीरियां जहां देखो वहां चीरिया यह though आई बात है जवाब मिला क्या दॉक्टर ऩूल गया चीटी के मुछ से चोटा confir वो जीव होता है जिसे वो खा रही होती है अब समझें कम ने तो मैंसे चोटे सवाल करोगी तो कैसे जवाब दे सकता हूं तो फिर एक बड़ा सवाल पूछो क्या आप से मैं हाँ पूछो तो बताएए पहाड से भी उचा क्या होता है क्या मैंने हार मान ली तुम ही बताओ उन पहाडों पर उगने वाले पेड़ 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 आहां आई गॉट सम्धिंग भी यू मैंने कुछ सीडीज लाई हैं तुम्हें बहुत पसंद मैं देख चुकी हूं डॉक्टर फिर भी लक्षमी रख लो नहीं चाहिए डॉक्टर इन में से हर फिल्म मैंने पांच बार देखी है लक्षमी आई लव टू वाच तमिल फिल्म सालेपोई दे मूवी परुति विरम ओ तमिल फिल्म होती ही ऐसी है लक्षमी उन सम्धिंग है तो डॉक्टर अगर हम साथ में फिल्म देखने जाएंगे तो फिल्म पर हमारा ध्यान नहीं जाएगा मैं अकेली चली जाती हूं आप रिस्क मत उठाइए और भाई यरुन कैसे हो यार तुम मैं यहां से अपना पूरा काम खत्म करके निकलने वाला हूं हम तेरा क्लब में वेट करेंगे जितनी जल्दी हो सके आ जाना ओकी-ओकी मैं आ जाओंगा बाई हेलो डॉक्टर अरुन स्पीकिंग अरुन बेटा मैं हूं वेनु भाई बोल रहा हूं आज कल तुमारी कोई खाबर नहीं मिल रहे है कहां हो हाँ वेनु भाई अम मैं थोड़ा विज़ी था कल गली के कमरे में बुर्ज खलीपा बिल्डिंग की चर्चा हो रही थी हम लोगों ने यहां आकर दूर से देख लिया है लेकिन पास जाने का नहीं हो पाया बेटा तुम वहां हो यह बताता हूं तो कुसी को भरोसा नहीं ह हो ना एक काम करो सिक्यूर्टी को बोल दो कम से कम हम लोग अंदर तो आप है अरे वेनु भाई अभी मैं हॉस्पिटल में हूँ अरे तो तुम यहां पे नहीं हो क्या नहीं पर आने से पहले फोन करना चाहिए था ना अरे तो फिर यह तुम्हारी माने जो भेजा है पाप पर आमके अचार इन सबका में क्या करूंगा बेटा उसे वेनु भाई आप रख लो और आपकी कमरे में है उसे बाट दो आप कुछ गलत मत समझना हॉस्पिटल में ऑपरेशन है जरा बिजी हूँ कोई बात नहीं डॉक्टर की तकलिफ में समझता हूँ ठीक है ना चलो हूँ अगैक घ्रग दो विजी जरू अधिए तुम्हारा तो कोई अता पता ही नहीं है वैसर बिना किसी काम इन मेन अती नहीं हो बताओ क्या बात है। ऐसा कोई काम नहीं है बस आप से मिलने का मन किया तो वहां से फ्लाइट पकड़के सीधी आ गई नाइस वैसे तुम्हारे जूटिय का क्या हो रहा है फ़निशिंग चल रहा है लाइसे का काम हो चुका है तीदी आपको याद है अप उस लेडी स कॉंसिलर से मिली थे शेयली हल अरुन कुमार मैं जूनियर और यह माया मेरी कजिन की बेट है बेसिकली शीज फ्रम यू के साटेट करिया फ्रांस नौ इन दुबई ओ नाइस तुमीटियू माया आर्यो डॉक्टर नो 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 आइम फैशन डिजाइन मैं पर्सनल डिजाइनर ढूंडी रहा था अब मा लो ना यह देखो शीज अंगीजट पैरिस से इसका फियांसे दीपक बहुत जल्दी यहां आने वाला है यह भी चांस हाथ से गया मेरी मां हमेशा कहती थी अगर दंदुरुस पोता-पोती चाहिए तो अच्छी लड़की से शादी कर लो अब मैं क्या करू फ्रांस के लड जी दी दी इस यू बाई हलो हलो क्या हुआ मतलब जूटी के टाइम पर गाना सुन रही हो फोन आया था सुना ही नहीं दिया सौरी सिस्टर सेवन बीगे पेश्यून को मेडिकेशन दिया यह सिस्टर करेक्ट टाइम पर मैंने दे दिया क्या हुआ सिस्टर नहीं जूटी के वक्त गाना सुनना चौकलेट खाना ऐसा हुआ तो रिपोर्ट करूँगी अरे छोड़ो ना शांता सिस्टर वो बहुत बेचारी है यह बिचारी बिचारी कुछ नहीं है बिचारी नहीं है सारी यह मेरा लंच है डॉक्टर फिनिश कर लो क्या फिनिश ओर लंच उस सिस्टर का नाम है शांता मा जब देखो तब मुझ पर चिल्ला आती है गुस्से में रहती है यह शांता सिस्टर है न वो थोड़ी इगोईस्टिक है डॉक्टर एक तरह से सर के बाल और इगो का संबंध है आप जानते हैं उन दोनों में क्या संबंध है तीरू पती पलनी के मंदर में बालों को क्यों निकालते हैं और पैसे भी तो देते हैं ना वो ऐसा कर रहे हैं क्योंकि उनकी श्रद्धा है और क्या है सर के बाल फॉल्स आइडेंटिटी है इगो भी ऐसा ही है अगर दोनों को निकाल दिया जाए तो सर पर कोई बोज नहीं रहेगा तुमें केसे पता ये फिलोसोफी ये बात मेरे बड़े पापा ने बताई एक चीज आपने देखी डॉक्टर आपके अंदर भी बाल जैसा ही इगो है अलाकि बहुत कम है अरे बाबा पता है तुम लक्षमी नहीं हो सरस्वती हो हेलो का रे बेटी हेलो बोलने में नहीं हूं महरानी हो क्या फोन करती हूं तो उठाती नहीं वापस कॉल नहीं करती हो जाने दो पैसो का क्या हुआ centro लक्षमी नाम रखा है तुम्हारा तो उसके तरह बरताव या क्रों सुनाओ जल्दी याल्दी पैसे भिजवा दो मा ऐसा क्यों बोल रही हो क्या हुआ कुछ नहीं मा अरे तु दुबए नौकरी करने गई तो हमने सोचा कि वहां आएंगे उट की सवारी करेंगे और तू है कि ठीक है तनखा का पैसा जल्दी भेजो मुझे होस्पिटल बनाना है अगर नहीं बना पाई तो गले में रस्ती ड यह मेरा पर्सनल मैटर है बहतर होगा आप इसमें ना पड़े प्लीज डॉक्टर सॉरी आप उस जिस्ट सॉरी कि अगर तुम्हारे गाओं में कोई परिशानी है क्या ऐसे कोई बात नहीं है डॉक्टर अगर तुम कंफ़रेबल नहीं हो तो मत बताओ मेरी माँ से बात हो रही थी जब मेरे पिताजी बीमार थे तब हमारे गाओं में हॉस्पिटल फैसिलेटी ना होने की वज़े से वो मर गए, उस वज़े से किसी भी हाल में मुझे डॉक्टर बन कर उस गाउं में हॉस्पिटल बनवाना है, यही मेरा एम है, लक्षमी सरस्वती बन जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, इसलिए मैं डॉक्टर नहीं बन पाई, मैं नर्स बन गई, गाउं में हॉस्पिटल थे ना वो तुम्हारी आखे जब से देखी है न आप यहीं कहना चाहते हैं न कि जब से आपने मेरी आखे देखी आपके शरीर में 440 वॉट का जटका लगा और अब तक जटका लगी रहा है तुम बोल रही हो वैसा ही हुआ होगा वैसे तुम्हें किसे पता चला हास्पिटल में एक नर्स से मिलने के बाद आप जैसे स्मार्ट और यंग डॉक्टर को क्या बिमारी होगी हम नहीं जानते क्या नो लक्ष्मी आई रियली फील इट यह सिर्फ मर्दों की बात नहीं है औरतों के भी एमोशन होते हैं लेकिन अगर कंट्रोल नहीं किया जाए तो औरते फ अच्छा अच्छा मैं यहीं पर रहती हूँ गाड़ी रोग दीचे प्लीज लक्ष्मी मैंने जो कुछ भी कहा उसे सौ बार सोच कर देखिए आज का मेरा सवाल यही है जवाब का इंतजार रहेगा तब तक के लिए नमस्ते हुआ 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 है हाई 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 सौ बार सोच लिया क्या आपने एक सो आठ बार सूचा है हुआ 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 है कर दो झाल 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 इस्टा यह अवार्ड मुझे इस साल की कॉंपेटिशन में मिला है अभी फिल्मों में जो बड़ा नाम कमाया ना उस शालनी को दूसरा रैंक मिला था उस फंक्शन में बहुत से कलाकार और फिल्म को लोग आये थे लेकिन मेरे पिताजी नहीं माने सीरियसली मद्रास की कला शेत्र में पढ़ने की मेरी ख्वाइस थी लेकिन पिताजी नहीं का बाहर मत जाओ यहां की कला मंदल में पढ़ो मैं सरा दादी का ब्रेक्फस्स तयार करती हूँ तुम जा कर तब तर सब से मिलो sweet Sachin good morning dadima hi good morning young boy I hope you had a sweet night yesterday oh yeah Arun, you work in Dubai में जॉब करते हो I have been there for few hours is it? yeah when I was coming from London Rajshree के दादाजी लंडन में चार्टर अकाउंटन थे oh really last time that was in 1979 we flew via Dubai ah मेरी बेटी सुमेत्रा मेरा मतलब तुम्हारी mother-in-law वो उस वक्त प्रिटिश एजुकेटर थी primary level में उस समय उसके पिता जी को काउं में परेशानी हो गई इसलिए जॉब छोड़कर यहाँ जंगल में बस गये hmm उस समय टाइप राइटिंग सीखने जाती थी सुमेत्रा तो पोस्ट आफिस में काम करने वाले कोपाल नायर के साथ वो प्यार कर बैठी दोनों में बहुत प्यार हो गया और वहीं से शुरू आट डिजास्टर यू लाइक दिस प्लेस ओल्ड हाउस आपका ब्रेकफास्स तयार है दादी लुक मुझे वैसे भी इडली दोसा खाना बिलकुल पसंद नहीं मुझे तो ब्रेकफास्स में कॉन्फलिक्स चाहिए दुपैर में दो चपाती विट वन प्लेच चिकन टिनर में सूप एंड वेजिटाबल मुझे तो इस मेनू की आदत है और मेरी आदत खतम ना हो इसलिए मैं हमेशा भगवान की प्रातना करती हूँ ओके सी यू कहां है तुम्हारे मामा के फौजी वो लोग तो कल रात को ही चले गए इतना ट्रजिशनल और इतना बड़ा घर आपने गाव में कहीं नहीं देखा होगा ना येस येस वाद यूज हाउस इससे तोड़कर रिनोवेट करेंगे या बेचेंगे अब ये मम्मी और मामा मिलकर डिसाइड करेंगे इससे बेचने जा रहे हैं ये पुष्ट्यनी प्र लेकिन अब सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है माने कागजात पर साइन कर दिया है अगर इसे बेचेंगे तो एक शेर हमारा भी होगा बाइस एकर में से एक एकर भी मिल गया तो बहुत है थोड़ा तो फाइदा होगा ना थोड़ा ही फाइदा होगा का मतलब मा बता र तो चाहां जो जा कर उन्हें देखो कुई दिक्कत तो नहीं है खाना उना दिया ना अहां सब कुछ दिया है कहां है वह लोग वह बाहर है अचा ठीक है यह दिखो यह चोटे पापा है और मैं हूँ हाँ बैठो राश्री दादी मा को बुलाओ उसरा उन्हें भी अच्छा लगे क्यों हाँ जी मैं भी यही चाहती हूँ देखो अरुन तुम अच्छे घर से हो इसलिए शादी से पहले मैंने कुछ भी पूछताश नहीं की लेकिन आप लोग कुछ बोले ना बोले हम तो सोचेंगे क्या बोलती हो अहां जी सही बोले दादी थोड़ा आराम से हां तो सुनो गाओं के बाहर दस एकड़ की जमीन है फिलाला भी उसका कोई दाम नहीं है लेकिन फसल उगाने के लिए बिलकुल सोना जमीन है वो मैंने राश्री के नाम पर एग्रिमेंट बना रख्ता है क्या बोलती हो हां बिलकुल सही सुन रही देख लिया ना और धनलक्षमी बैंक में एक एफडी भी है और साथ में 25,000 रुपे कैश भी है और वो जो बाहर गाड़ी खड़ी है ना वो मैं तुम्हारे नाम कर देता हूं उस जमाने में जब मैंने ये गाड़ी खरी दी थी ना बहुत महेंगी थी राजश्री को अपने साथ दुबई लेकर के जाओगे ना तुम हाँ वहां कुछ फॉर्मालिटीज करनी पड़ेंगी अच्छा एक बात सुनो मैं इस जिल्युक को छोड़ कर कभी भी बाहर नहीं गया अब अगर तुम पीछे पड़ जाओगे ना तो हम दोनों वहां पे आएंगे तुम्हारे पास दुबई घूमने वो क्यों अरे वो दुबई में शॉपिंग फस्टिवल है ना उसके लिए मुझे वीजा चाहिए ग्लोवल विलेज का है ना आई विल डेफिनेटली काम या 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 अरण सुनिए आप खुश तो है ना राश्री यहां आओ अपना तौफा सुविकार करो बहुत बड़े डॉक्टर है बहुत काम होगा इनको इनको रोकना ठीक नहीं है ठीक है आजा यह अपड़ेब जल भ्ओड़ए निय स्टाप्रा इनको लिश्चाए जो नुझे आए मड़ा इनकत दौब त्रौब Sacramento प्विकार को इस अंखलोस कीर सो भूडर आञा हेलो हालो हाल पहुंच गयंक्या अरुन का फौन है कह रहे हैं पहुंच गयं माँसीबात कर रही हो हां वैसे अरुन आप पापा से पैसा लेना भूल गए हैं मैं भूला नहीं हूँ उस पैसे से तुम्हें एक आइस्क्रीम लेकर खालो सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी मम्मी पापा और तुम्हारे जो मामा है ना मैनेजर नारायनन उन्हें भी खिला दो मेरे पापा ने ठीक कहा था क्या आरुन बहुत इमानदार है इसलिए वो दहेज में कुछ भी नहीं लेगा अरे तुम समझ गई ना मैं तुम्हें नहीं समझोंगी तो और कौन समझेगा मा नहीं है मां हाँ अभी देती हो रुको अच्छे से पहुँच गए हो ना हाँ मा राश्री को तुम यहां से जल्दी लेका जाना बेठा इस मामले में बिल्कुल भी देर मत करना हाँ देखता हूं तुम उसे पसंद नहीं करते हो क्या मा तुम्हें पसंद है ना अगर मैं सच कहूं तो उसके दिल में कोई भी छलक अपट नहीं है बहुत ही मासूम लड़की है हमेशा हस्ती रहती है इतना काफी है एए प्लीज टॉप यह बशीर तुम फ्लैट में हो ना मेरे पास चाबी नहीं है यार क्या ना एक प्रॉब्लम है मेरी बीबी और बच्चे गाउं से जल्दी आ गया तुम शादी में बीजी थे इसलिए तुम्हें बुला के तक्रीफ नहीं देना चाहता था फिलाल तु कोई और जगा देख लेन तो बवाल हो जाएगा तु ये काम करना बचा हुए किराय मत दे तेरा सारा समान मैंने पैक करके रख दिया है तु नीचे ही रूप मैं उसे ले करके आता हूँ कि अधिए प्लीज स्टाप गया तु भी अज़के फ्लैट नहीं तु वर्न रूम किचेन कुछ भी चलेगा एक टू बेडरूम खाली है लेकिन नैंटी थाउजन दिरहां स्पेर रेट सिंगल सेवेंटी थाउजन दिरहां पैसा थोड़ा कम कीजिए ना एक फ्लैट है ले इसका रेंट कितना है वो 45,000 दिरहम में हो जाएगा टू चेक ओफ 15,000 ओके टू थाउजन दिरहम कमिशन टू थाउजन दिरहम सिकेरोटी अहां बर्द फर्स्ट नैंटीन थाउजन दिरहम कैश में पे कर रहा होगा ओके मैं कैश लेकर आता हूं बाद में डॉक्यमेंट्स लुक्यमें पे क्रवदा नहां था कर दो साल कि युल आधान, कि व這麼ained by तुल आधान कि व रहा खाय कि वी तुल आज़ prominent कि वी ख संदो hacker कि वी खिल आधान पुल आधान कि वी तो ुल आधान कि यह अरुन है आजां डॉक्तर दीदी है अरे सावितरी यह अरुन आया है अच्छा तुम इतिलिन से कहां थी अरुन एक चोटा सावितर कि अधर कि माई जोई एस नो क्यारी ओन इसे उस कमरे में रखते हैं चंद्रा भई समान अच्छे से रखवा दिया है आये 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 वेनु भई आप कहां से हैं कैम्प में बहुत सारे महवान है बटा हमारी बहुत बड़ी फैम्ली है ने बिटा जब तक फ्लैट नहीं मिलता है तब तक यहीं पर एडजस्ट कर अगया यहां बहुत तकलीफ होगी अरे वह तो दिल की बीमारी वाली ऐसी बाते करके ड़ना देते हैं तुम ज्यादा थक गये होगे आराम से सो जाओ है वैसे हम लोग खुदी सोच रहे थे कि अपने बारे में सब कुछ डॉक्टर को बता दी जाए जो भी होगा कल देख अभी आराम किजिए गुड़ नाइच हाँ ठीक है कि अ कि मेनु भाई हम उस दिन इसी डॉक्टर से बुर्ज कलीफा बिल्डिंग में मिलने गए थे अरे लेकिन उस दिन वह आप्रेशन थीयटर में बहुत बीजी था ना भई बहले ही हम सब तकलीफ में रहें लेकिन मेहमान को तो अच्छे से सोने तो ऐसे लगता पहले तुम बुर्ज कलीफा में सोते थे चिपचाप सोजाओ दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग के नीचे से गुजरना ही हम लोगों के लिए बड़ी बात है न बिनु भाई अब देखो कुछ गलत मस सोच न भई इतने बड़े फ्लैट में रहने वाला आदमी अगर अचानक एक दो दिन के लिए हमारे पास आ जाया न तो मतलब यह कि वो हमें कहीं रखे अपना समझता नहीं तो वो किसी होटल में रूम लेकर के भी रुख सकता था क्यों अब किसी होटल में रुखना उसके लिए कोई बहुत बड़ी बात तो है ने भाई वो तो ठीक है फिर भी आप चाहे कुछ भी कहें लेवर कैम में आकर सुना उसकी किस्मत में था सुबह जल्दी उठना है सोजाओ आओ यहाँ वे नो बाई इदर आ कि अधर आं इदर आओ इदर आ इदर आ इदा इदिको झाह! यह विवर्यौ भॉर्यौ लग में पहलू भॉर्यौ अश्च्छल अचे पर हमके बार केको बीटार वॉर्य। मैंने कितने बार फोन थुम्हें विए काल बैक क्यों नहीं किया मैं थोड़ा बिज्जी था लक्षमी तुम्हारी रूरल ड्यूटी हो गई सवाल तो देखो जब तुम यहां हो तो मैं वहां कैसे हो सकती हूं वो ड्यूटी है और यह ब्यूटी है डॉक्टर डॉक्टर अपने शादी की पार्टी सिर्फ एक स्वीट पर खतम मत करना ग्रैंड पार्टी देना क्या यह भी क्या बोल रही थी हां तुम्हारी शादी हो चुकी है है तो में अमर्जएन से सिटुएशन सेर प्रीस कम तो कास्वालीटी कि अधिया हुआ है एना प्लास्टिक लाई हो मा अरुन माया के कमरे में जो भी उसके परसनल चीज़े हैं मेरे कमरे में शिफ्ट करने के लिए मैंने स्टाफ से कहा है तुम सर जाके देखो ना ओके और जो भी रिपोर्ट से उस पर भी ज़रा ध्यान देना शुआ है तुम्हाओ बुद्ध मॉर्निंग सर्व कर दो कि दो कर दो आफ बहुआ है झाल झाल यह क्या तुमने खुद कहा था कि तुम यह हां काम करना चाहती हो और ब यहां से जाना चाहती हो ऐसा क्या हो गया अर्जन कॉल होगा उठा कि दिखो फ़ीन क्या हुआ है तुम्हें आयू ओक्ति एस सी कोई बात नहीं ह् है। डॉक्टर रूरल ओर्स हएम पम क्या मैं कि मैं अपने गाउं में ही हूँ इसलिए थोड़ी इमोशनल हो गई बस ठीक है जैसी तुम्हारी मरसी मैं आड्मिस्रेशन से बात करती हूँ तुम जाओ थैंक्स डॉक्टर हूँ किसी कोई बात नहीं है डॉक्टर दिदी लक्षमा क्या बात है इतने डल क्यों लग रहे हो नहीं ऐसा कुछ नहीं है तुम ऑंकोलोजी डिपार्टमेंट के ऑक्सेजन हो अगर तुम जैल होगे तो हमारे होस्पिरियर के पेशन डॉक्टर स्टार्श सभी लोग डल हो जाएंगे ये लोग तुम राश्ट्री को मिस्स कर रहे हो माया को आइसियू से रूम में शिफ्ट कर दिया है अब क्या कहूं तुम उससे मिले क्या हाँ इंसान कितनी जल्दी बदल जाता है कहानी तो कबकी बदल चुकी है बस हम उसे दिलासा दे रहे हैं क्या हुआ उसके प्रेन को डैमेज हुए छे साथ महिने हो गए फ्रांस में ट्रीट्मेंट से अलमस्ट रिकवर हो गई थी लेकिन ये बात उसने मुझे नहीं बताई एबरॉड में रहने वाले यंग जेनरे कर मैंने पोस्ट ग्रैजूशन किया माया कोई बिजनेस शुरू करेगी ये सोचकर वो यूके से दुबई रहने चली आई उस दिन मिले थे तब माया की सगाई होगी ऐसा कह रही थी कोई दीपक नाम का था जब उसके माबाप जिंदा थे तब उन्होंने ये रिष्टा फि निशान रहती है तुम मेरे काम करोगी यारून माया इस वक्त बहुत डिप्रेस्ट है और तुम्हारे अंदर लाइफ को जीने का पॉजिटिव एटिटीट है तुम जिन लोगों से मिलते हो तुम्हारी एनरजी उनको बूस्ट अब करती है बस तुम थोड़ा सा समय माया क तो बहुत अलर्ट हो गई है ब्लड पैरामेटर्स विदिन रेंज वेन इस दी फाइनल कीमो नेक्स्ट विद्नस दे ये काम हो जाएगा तो एनफ है उसके बाद फॉलो आप करना है बहुत जल्दी डिस्चार्ज कर दूंगी में आए हां देखो अरून आया है हेलो हाई द माया तुम दोनों बात करो आल सी यू लिटी बाइ बाइ दिधी तो माया वन यू डिजाइन मैं अब तक बुटिक शुरू ही नहीं किया शुरू करने के लिए बहुत वक्त है यू रिट बुक्स या लब टूरे वाव गट सम्थिंग फीवरिट्स आत्मा को संभालने वाल आप सो आइल गेट गोई अनल सी और आप बाइब कल मैं उस चेक को जमा करने वाला हूं गाहों में चेक बाउंस हो जाय तो चलता है लेकिन दुबाई में यह सब नहीं चलता समझ गया गलती होगी तो सजा मिलेगी बाद में रोने सो कोई फादा नी ठीक है ना वेसे हम क्या बाते कर रहे थे आप से पैसे के बारे में बात करनी है हमें देंगे यह नहीं देखो पहले की तरहा पास्पोर्ट को कभजें में रखके पैसे देने का काम बंद कर दिया है अब वैसा नहीं चलता अब अगर कोई कीमती चीज लाके दोगे तो मार्केट के हिसाब से जो भी पैसा बनेगा वो तुम्हें दे दूंगा क्या बोलते हो कोई ऐसी चीज है तो यहां तुरंद लेके आ जाओ मैं पूरे पैसे कैश में दे दूंगा क्या बोलते हो हाँ अभी मेरी एक मिटिंग है जाना होगा बाद में मिलते हैं आप एक बार ज़रा सोच कर देखिए पैसा जुटाने का और कोई रास्ता है क्या हमारे पास पास्ता है अभी में पास्ता है हेलो हेलो हां डॉक्टर मैं माया हेलो माया हाव यू दूइंग लेकिन क्या हुआ नहीं हुआ कुछ नहीं जब मैं हॉस्पिटल में थी तब मैं जल्दी बाहर आने का सोच रही थी बट नाउ नाउ आइ मिस्स यूर हॉस्पिटल मैं डॉक्टर को फोन कर रही थी पर उनसे बात नहीं हुपाई वो वो दॉक्टर का सरजरी है ओ पहुझत आपाई और नहीं हो अ शांकॉप फ्री हो क्या कान मैं री हुझत हम यह इन आउम यह तो अई सब्सक्राइब आइ सुछ नहीं हम यह हुझत बंक वरन यू था नीए अटिर यू थे तक्स्टमी वन यू थै यू थी मुझत वे यू थाए दो शाम को यू थी मैं दॉक्टर जब मैं आपसे मिली तो एक बात पूछना चाहती थी सिर्यस केस हैंडल करने वाला दॉक्टर इतना लाइटली बहेव कैसे कर सकता है अर जब मैं यहां अग्से आप अग्सेश्ट पास्ट इस लिविव इंदे परेजट और मैं यहां दुबाई में हो खुशी हो यहां हर चीज बस दस मिर्ट की दूरी पर है बुटिक सेट करने के चक्कर में मैं दुबाई भी नहीं देख पाई ठीक से उस प्लान को अभी ड्राप कर दिया अभी मेरे पास बहुत टाइम है माया मिन्स इल्यूशन मतलब जो जैसा नहीं है वैसा दिखना राइट यह सिटी भी ऐसी है एक जादूगार अपने हाथ में एक लकडी लेकर ऐसे घुमाता है जैसे माया को क्रियेट कर रहा है मैजिक का पावर निकल जाएगा तो पता चलेगा यह पता चलेगा कि यह सुन्दर सपना था फिर चाहे खुशी हो या गम कुछ भी मायने नहीं रखता क्योंकि हर तरफ माया ही माया है इस दुनिया में एक ही रियल लाइफ है पता है वो क्या है बिल रियल लाइफ में बिल हालो मैं ओप्रेशन थेटर में हूँ निला मलरे निला मलरे प्रभा किरणन् वराराई सुगंधं मायल्ले मरंधं तीरल्ले केडादन् आळमे आळूनी निला मलरे निला मलरे प्रभा किरणन् वराराई हुँ लुक्त कि रहाए लुक्त कुछ कर सकतês कि लुक्ता इास्ग पया स्टन्कुछ के लगाust दुक्त अईए आरागा क्यों सम्गिए गएंग कि आरागा। कि अरागा धङन्साय के जढगा है करते हैं क्राउट का रियक्शन मैं समझ सकती हूँ लेकिन डॉक्टर कैंसर ट्रीटमेंट से बाल जड़ जाते हैं ये तुमने कहा क्यों नहीं वैसे तो बहुत फिलोसफी के बाते करते हो everything is माया माया कहां गया ये सब फिलोसफी डॉक्टर और पेशन्ट के बीच में चलती है बट यॉर्माइ फ्रेंड राइट डॉक्टर यू किप दी कार आपको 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 थैंक्स वर वंडर्फुल इवनिंग यू तेक केर आपको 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 आपक अभी मेरा मोड नहीं हो रहा है ठीक करने का आज करूझगी करोंगी ऐसे करते-करते चार दिन हो गए तो हम दोनों मिलकर ठीक कर लिए अरे कर रहे हैं ना क्लीनर की क्या जरूरत है अरे बाप रहे हैं तुम क्या कर रहे हो किसे रहने दो उस पेटी में जो सामाले उसे अच्छे से रख दो ओके अरे क्या रहे है दोक्तर यह अरे कमिंग क्लीन करने का कमरा एक ही है सोचा था पर यहां तो इतने सारे कमरें थक ही गया मैं एक इंसान इतनी बड़ी जगे में बोर नहीं होता क्या मैं किस हाल में फस गई यहां के हालत देखकर मुझे यहां से कहीं और शिप्ट करने का मन कर रहा है सच कहूं तो इस फ्लैट को लेने के बाद बुरी तरह से फस गई हूँ कभी-कभी ऐसा लगता है माया इसका एखाद रूम तुमने रेंट पर क्यों नहीं दिया किसे अंजान इंसान को रखने का मन नहीं है डॉक्टर तुम कहा रहते हूं मैं एक फ्लैट ढूंड रहा हूं फिलाल कुछ फ्रेंज के साथ एज़स्ट करके रह रहा हूं डॉक्टर अगर आपको अत्रास ना हो तो आप यहां रह सकते हों और मुझे जान पहचान की लोगों के साथ रहने में कोई तकलीफ भी नहीं होगी सच कह रही हूं अरे तुम तकलीफ मत उठाओ तुमने मुझे अब तक एक डॉक्टर के रूप में देखा है तो फिर इसलिए तो नहीं पूछ रही हो ना तुम डॉक्टर हो इस वज़ा से कह रही हूं कुछ दिनों की तकलीफ है यह बाद में एक अच्छा फ्लैट मिला तो मैं ले लूँगा पैसे इसका रेंट कितना होगा अब वो सब तो बाद में देख लेंगे तो फिर कल ही आ जाता हूं ओके बाई बाई मडविरलिंच्रुदी आँ मडलीलोरु मरी यळूदु मोहीनी पोरु जलकलं पकरु मोईनी ओरु नरु मोडी अदू मदी इनी इरन कार्टिल पारी जीवोन मादं चूडी पोरु पूविदले निला मलरे निला मलरे प्रभा किरणन वराराई निमिश सलभामे वरू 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 निमिश सलभामे मतुनो करु इनी उदयक्किरणमे कनकमणी उनी जनलडि कडिल कुरुगुमों किडी पोडुगुमों नदी मरु विलू मिनी एदो तेन्नल तेरिल मारिप्पूवुम् चूडी पोरू कार्मुगिले निला मलरे निला मलरे प्रभा किरणन वराराई माया थोड़ा पानी लेके आओ ना कमिंग अब तक सुखा नहीं है एक मिनिट मया अच्छू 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 मैं वेनु भाई के साथ लेबर केम्प में रह रहा था उन लोगों ने मेरे लिए बहुत तकलीफे जिली है जब माया ने मुझे यहां बुलाया तो फिर मैं तुम्हारी शादी के बारे में वो जानती है क्या नहीं तुमने पताया नहीं उसने पूछा ही नहीं माया से जब प फिर भी तुम उससे इस तरह माय गॉड हम दोनों अच्छे दोस्त हैं बस इसके अलावा कुछ नहीं है कुछ नहीं है इस तरह के रिलेशन्शिप्स का क्या अंजाम होता ही यह मैं अच्छी तरह से जानती हूं अरून बच्ची नहीं हूं तेल मीदा ट्रूथ उसके साथ वक्त बिताते समय तुम दोनों की बीच में क्या-क्या हुआ होगा आई में फिजिकल नू नू ठीक है तुम अभी के अभी गाहों जाओ और जितने जल्दी हो सेगे राश्री को लेकर तुम यहां पर वापस आओ एक फ्लैट ले लो जो भी खर्चा होगा मैं करूंगी मैं जो कह रही हूं तुम समझ पा रहे हो ना माया को मैं कुछ भी बोल कर संभाल लूँगी इस वक्त मैं उसे कोई भी स्ट्रेस नहीं देना चाहती लेकिन आगे से फोन करना मिलना जुलना सब बंध अंडर्स्टांड अधर देखो तुम्हारा अम्मी घड़ी है यहां की गाड़ियों में स्टेविंग इस तरफ है ना कंफ्यूज जब विजा का काम नहीं वा तो मेरे मॉम डैट को साधा फिक्र हुई मेरा विजा क्लियर हो जाए इसके लिए उन दोनोंने मनत भी मांगे थी विजा क्लियर होते ही सबसे पहले तुम्हें फोन किया नारायन मामा और ओमना के इलावा मेरे और वी रिष्टेदार दुबाई में है कमला मेरी बड़ी बुआ विमला की बड़ी दीदी और छोटी मौसी पुश्पा ऐसे कुछ रिष्टेदार भी आ यहां वो लोग मेरे इंतिजार कर रहे हैं विमला की पास तो खुदकर डॉर्अविंग लैसंस भी है पता है उसने कहा कि वह मुझे हर शाम को कार चलाना सिखाएगी आहां गाउं में सायक्ल चुलाना सुकती थी सायकल चुला लिया तो गारी चलाना असान होगा न बिल्कुल ड्राइविंग लाइसेंस के लिए यहां साइकल पर ही टेस्ट लेते हैं यह कटल है ओ इसके अंदर क्या है अरे यह सब तो हमारा नहीं है विमला बुआ ओमना मामी और पुश्प मासी के घरवालों ने यह सारा समान उनके लिए भीजाए क्या हुआ डॉक्टर तुम इतना चौक्यों गए यह ने अपनी बेहन की बेटी से तुम्हारी शादी करवाई है चलो भाई आजाओ आजाओ मामा जी अरे बेटी आगे सब लोग देखो ज्यादा वक्त हम यहां पर नहीं रुखने वाले मलियाली क्लब का फंक्शन खतम करने के बाद जब हम जा रहे थे तो सोचा तुमसे मिलते चले गाओं से जो चीज़े आए यह उनमें से हम थोड़ा ले सकते ना पूलों ने मुझे फोन बर बताया था कि केले के फूल की सब्सी बना करके भेजाया उन्होंने गाओं की खेती में उगाया गया तीन किलो उरत भी वेजाया है सारा समान रखा यहां अच्छा तो हम बॉक्स को साथ में लेकर जाएंगे वहां जाकर देख लेंगे तो वक्त बर्बाद मत करो सारा समान उठाकर ले चलो चलो रहा इसके सेहत पर ध्यान देना खाते-पीते घर की लड़की है ये बात उस पर दिखनी चाहिए ना है ना चलिए वह मैं आपको बाहर तक छोड़ देती हूं पिर आईएगा हाँ जरूर देखो डॉक्टर फाल तू खर्च मत करना पैसा सोच समझ कर खर्च करना लेकिन जब रिष्टेदार घर आए तो कंजू सी मत दिखाना नारायन जी आपने सिर्फ मुझे ही नहीं उस बेचारी बिना माबाब की लड़की को भी धोखा दिया है गाड़ी टर्न करके पहला लेफ्ट लेंगे तो सामने एक मंदिर है वहां जाके जो जूट मुझसे कहां वो उसे भी कर अच्छा डॉक्टर सीधे जाकर के लेफ्ट लेना है ना राइट जाएंगे तो अच्छा ह वहीं पर है वो मंदिर हमारे दमाद को यहां के सारे रास्ते पता हैं बस मैं ही भूल जाता हूँ वैसे ठीक है गुट नाइट सभी लोग यहां शिप्ट हो गए इससे वज़य से सभी लोगों ने गाउं छोड़ दिया देखा आपने सब मुझसे कितना प्यार करते हैं बहुत प्यार करते हैं इसलिए पहली बार जो विदेश जारी है उसी के हाट में इतना सारा समान थमा दिया है मचली का सालन जवार और क्यारेट और नारियल का लड्डू जब रिष्टिदार कहें तो हम मना कैसे कर सकते हैं इस ओके अब सोजा और आत हो गई है कि अब यह कुंब्ला कि अब कि अब कि कि अब कर अब कर तो वर कि अब कि अब अब दो कि अब वेल, यू गॉन अबी फाइन हलो हलो, सुनो अरुन, मैं भी घर पर नहीं हूँ बिमला बुआ और ओमना मामी के साथ मैं शौपिंग पर जा रहे हूँ हम लोग आज खाना भी बाहर खाएंगे आप भी आज बाहर से खा कर आएगा सुनो अरुन I miss you I was actually going down, I think you guys were I'll come later, yes doctor Arun, Hi Didi, how is Rajshree, she's fine Oh, कभी उसे हमारे घर लेकर राओ, आता हूँ Hello What? एक मिनुट बैंक से अब दूजा ने कहा है कि आपके शादी हो गई है बहुत डाओरी मिला है ना अब फोन रख दो कैसी लग रही हो बहुत अच्छी लग रही हो आपको पता यह बहुत ट्रेंडी है भाले ही कीमती है पर जाच रही हो लोग इसे भी ले लो कि मैंने जो पहले सेलेक्ट किया था वो यहां है पहले चेंज कर क्या हो उसके बाद जाकर वहां बिल दे देने हो ठीक है क्या सेंड काट काट प्लीज यह काट काम नहीं कर रहा है मैम कर दो हो यह है मैम क्योंट काट कर काम कि यह भी क्यायब रहाँ भी प्लीजशे के वहां है क्या है क्या है क्या है क्या है कि ईसी एड एड लगान, कि ए रहे ह। इस बसलाए इस नहीं हुआ टोगो, मैं उनल्ड़ है हुआ है कि ईस आज नहीं है खरोगों मैं, एली खरोगों मैं भी टूखता है एडर्च्छिछ पोन सक्वेस खड़ है एनल्ड़ है यह भी काम ने करह मैं चिंता मत करू बेटी इन चीजों को रखवा देते शाम को हम लोग आकर बिल भर देंगे हैं न इन चीजों को साइड में रख देजिएगा शाम को आकर ले लेंगे ओके मैम आओ बेटी शौपिंग गई थी ना हाथ में कुछ दिख नहीं रहा कहां है विमला दिदी और उम्ना बुआ इन्होंने जो खरीद कर दिया वो कहां है जिसका पती कमाता हो तो भला उनके रिष्टिदार क्यों दे आज पहली बार मेरी बेज़ती हुई है एक रुप्या भी नहीं है इस का किस से पूछ कर यह लेकर गई थी इसमें पैसे होंगे मैंने सोचा काड इस्तमाल करने से पहले मुझसे पूछा मेरी बेज़ती करने के लिए यहां पर आई होना मेरा दुश्मन ही तुम्हारा रिष्टिदार है उसके साथ मिलकर तुम यहां दुबई में अरे तुम अरे सुने हेलो है मैं मैं आई इसे में पूछ ज्यादा भूल गया हूं रो मत प्लीज कोई बात नहीं है आज जब मेरा अपमानवा तो मैं बरदाश्ट नहीं कर पाई सौरी इस ओके आज मुझे थोड़ा लेट होगा खाना खा कर सो जाना कर दो दोड़ा कराatchet य completely right? क्यार अजिल को व। भं कर दो होगानी मदोड़ा. हेलो अरे प्रवीन मुझे बैंक का कुछ लोन चुकाने के लिए पैसे चाहिए थे यार मैं आबुदाबी में हूँ मां के सीने में दर्द है तो होस्पिटलाइज है अभी मेरा हाथ बिल्कुल खाली है पैसे नहीं है यार आओ ना किससे बात कर रहे हो तुम्हारी मां की आव सुखू एक थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है रहे मुझे पेमेंड मिलने में और कुछ दिन लगेंगे मुझे कहीं से थोड़ी पैसे आरेंज करके दे सकते हो मैं भी प्रॉब्लम में हूँ भाई उपर से तीन क्रेडिट कार्ट की एमाई भी भरनी है और तो और मेरी मां ने पैसे मांग मांग कर मेरी जान खा रखी है कुछ तो रास्ता बताओ सच में बहुत जरूरत है आप किसी और से मांग कर देखो न भाई अरे सब की अपनी परेशानिया है आपकी वो फ्रेंड है न माया जो उस दिन आपके साथ पार्टी में आई थी मेरी बात को गलत मत समझीएगा लेकिन आप एक बार उससे मांग कर देखिए ना हो सकता है वो आपको देदें नहीं आरे आप एक बार पूछ कर देखिए तो जब तकलीफ होती है तो दोस्ती काम आते हैं अपने ठीक है कि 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 है यह सप्प्राइज प्लीज कम इन क्या हुआ सारा फर्नीचर कहां गया पहले आजाओ फिल्हाल तुम यहां बैठो मैं इस फ्लैट को बदलने का सोच रही थी वाई वट एपन एक अच्छा सा स्टूडियो फ्लैट मिला है स्मॉल एंड ब्यूटिफल तो फिर मुझे क्यों नहीं बताया अब इसमें बताना क्या है जिस दिन से घर छोड़ कर गये हो तुम्हारे कोई ख़बर ही नहीं मिला और नहीं कॉल बैक आया तुम्हारे सामान को लिजाने के लिए सावित्र दीदी आई थी येस सी एम के ट्रेनिंग में था कंटिनियो और मेडिकल एजुकेशन वहां बीच में फोन नहीं उठा पाया जब तुम्हारा कॉल नहीं आया तो आई थोड़ आई वस बॉद्रिंग यू और इतने बड़े फ्लैट में शेयर करने वाला भी कोई नहीं था तो मैंने सोचा कि दुबई जैसे शेहर में इतने बड़े फ्लैट की भला क्या ज़रूरत है मेरे लिए एक चोटा सा फ्लैट ही काफी है गाली नारू के इसके लिए पैट्रॉल की ज़रूत तो होगी ही न है अब तुम आ गया हो तो हेल्प करो मेरी पैकिंग में आओ जल्दी आओ मैं थोड़ा कुकिंग एक्सपेरिमेंट कर रही थी स्पेशल रेसिपी सूप उसे ट्राइ करने का गोल्डन चांस मिलेगा आपको अल्मोस्ट रेडी है पैकिंग करते रहो मैं आती हूँ करते हैं? करते है? करते है? सूप रेड़ी सच कहूं तो मैं इस जनम में दो लोगों को शुक्रियादा करना चाहती हूं डॉक्टर सावितरी, डॉक्टर अरुन वो क्यों? दूसरी बार मैं बीमारी से प्रभावित हुई I was totally depressed मुझे उस बीमारी से बचाया और मुझे बहुत मोटिवेट भी किया वो दिन मेरी जिन्दगी का बहुत खास दिन था पूरी सिन्दगी जीने के लिए वो चंद यादे ही काफी है सूप बहुत बढ़िया बनाया पूरी मेरा आज आखरी दिन है कर से मेरी दुनिया अलग होगी कर दो बहुत रखरी मेरा अश्या है कर लाँ हुआ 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 हु कर दो कर दो किसमत अच्छी है एडवांस ले लिया बाकी वो संभाल लेगा अब आप टेंशन बिलकुल मतलो बेकार में उस लड़की ने इस हार को पने पास रखा था उससे अच्छा यह हुआ कि हमने उसे गिरवी रखकर थोड़े पैसे ले लिये अब हमें पैसे मिल जाएंगे हम बैंक क्लोन चुका देंगे और एक लोन और ले लेंगे हम उसके बाद हम ओरिजिनल निकलेश छुड़ा लेंगे हमने चोरी नहीं की समझो एक खप्ते के लिए उधाल लिया है कि नो आई डूंट प्रूंग जी बढ़ोगा अरुन जी बोरो हो गए क्या चलो उनमें से दो ही लिया बाकी सब वापस कर दिया सोचा बेकार में आपका पैसा ना खर्चो लक्ष्मी लक्ष्मी तुम्हारी रूरल पोस्टिंग हो गई लक्ष्मी मुझे अकेला छोड़ दीचे कि अगुद राज में अगे अगे कि अग्या यहलु हालो आरे मैं मां बोल रही हूं अगर तु पैसे नहीं भेजेगी तो मेरा कैसे चलेगा बोलो बेटी मेरा तो खाना ही हजब नहीं होता शादी के उम्र में तुम समंदर पार चली गई हो मैं तो जिन्दा लाश की तरह तकलीफे जहले जा रही हूं क्यों बेटी अच्छा से खाना पिना कर रही हो ना कम से कम हफ्ते में एक बार फोन तो कर लिया करो मां मैं बाद में बात करती हूं ठीक है बेटे क्यूं शाद। तो तो गूआ है राभ इन मयों धड elders जल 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 पीजट जल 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 जलfed जल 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 is no other option जल जल just about morphing I'm sorry थैंक यू वेरी मुच्छ फॉर यर टाइम वेलकम एक्सेप्ट र्रियालिटी यस डॉक्टर हाइड क्या हुआ माया को फिर से अद्मिट किया गया है बहुत क्रिटिकल कंडिशन है ऐसे में कुछ समझ में नहीं आ रहा है ट्रीट्मेंट से पहले तो पॉजिटिव रिपोर्ट आई थी ना लगता है उसे कोई मेंटल शॉक लगा है नहीं तरसा नहीं होता पेन से रिलीव देने के लिए मॉर्फिन के अलावा और कोई आप्शन नहीं बचा है इस ओकी यह आप है अनुआ कि मैं हुआ हलो कि बहुत पेन हो रहा है क्या यह इंजेक्शन लगाऊंगी तो पेन कम हो जाएगा ठीक है ना अगा ना अगा ना यह मुझसे नहीं होगा सुखों भाई यह आपका लास चांस है आगे से मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा यहां वो लड़की लास स्टेज पर है उस लड़की के साथ इस तरह धोका नहीं कर सकता मैं आप से मैं कुछ गलत करवा रहूं आप ऐसा मत सोचिए आप मेरा एहसा नहीं होगी जब मामला पूरा ठीक हो जाएगा उसके बाद आप जाकर उन्हें सौरी बोल देना आपकी सारी तकलिफ जानकर वह आपको माफ कर देंगी आप इससे पकड़ो कि टेंशन मत तो सबच्छा होगा कि टेंशन मत करता है डॉक्टर मुझे नीन नहीं आ रही थी नर्स अभी इंजक्शन दे कर गई है मुझे मुझे नहीं लगता मैं सो पाऊंगी मुझे और एक टोस दे दो डॉक्टर अरे ऐसा नहीं कर सकता प्लीज डॉक्टर किसे तरह मचे सोना है प्लीज प्लीज हलो? हॉप ऍष्षचा आ कि अच्छ़ूँ ठिए दवा नच्छ़ू माँ क है यू है यू है प्यूआ जराओे हैं जराओे या जराओे हैं जराओे हैं झाल धे जरारेदे, जराओे हैं यदित D फ्यूआ अज़ डुल झाल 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 मेरे पास बैठिये आप शादी शुदा है मैं नहीं जानती थी प्लीज मुझे माफ कर दीजे डॉक्टर माया आपको कुछ कहने की जारूरत नहीं है झाल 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 और नहींदे आपका नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो दो, कृई सुपीत दॉबबाइ एम्परे वस्टब electronic DChar hoş दॉप्टोर , मौन कर दो ही चोळे और के दो हैं और दो दो कि दो ग्लिक्ज दख्य मिन वात्याya देपार्टमेंट ओके डॉक्टर आवल दू दाट ओके थैंक यू राच्री राच्री सच कहूं तो मेरे बर्थदेगा गेप्ट मुझे इस तरह मिलेगा कभी सोचा नहीं था मुझे सेप्राइज देने के लिए इतना मेहंगा गेप्ट करी देगे मैंने कभी सोचा सच कहूं तो मुझे भी नहीं लगा था लेकिन तुम पर अच्छा लग रहा है तुम चाहो तो कुछ और ले लो पहले तो मैं भी इस तरह का नेकलेस पहन कर बहुत उचल रही थी पता एक दिन फिर मैं दुकान में गई तो पता चला कि वो फुट पार से खरीता हुआ हुआ ह अपना नेकलेस देदीचे रहा है जब बॉर्णिंग सर अब क्या हुआ सर इनका एक शक है ये नेकलेस अरिजनल है या ने तो चेक कर लो ना मैंने चेकिया सर ये ओरीजनल डामड नेकलेस है इसमें तो लेंडर शोरूम का ट्रेड मार्क भी है यह तो हमारा प्राइड कलेक्शन है लिमिटेड एडिशन इसकी कीमत क्या होगी अगर इंडियन करेंसी के हिसाब से देखेंगे तो यह कम से कम सतर लाग का होना चाहिए इसका मतलब इस नेकलस में बहुत बड़े कीमती चीजों का इस्तिमाल किया गया अब तो आपका शक खत्म हो गया अब आपको कोई शक नहीं होना चाहिए खुश है ना आप आज तो बहुत ही मज़ा आया आप लोग बैठी ना मैं अरुन को देखकर आती हूँ थैंक यू अरुन जी इत्ता सुन्दर गिप्ट देने के लिए इसे तुमने कब निकाला आपने मुझे सर्प्राइज देने के लिए से छिपा रखा था मैं समझ गई क्या हुआ होस्पिटल नहीं जाना नहीं अच्छुट्टि ली सभी रिष्टिदार बाहर बैठे हैं विमला बुआ ओम ना मामी पुषपादीदी मीना चाची सभी आये हैं अरे सब लोग मिलकर यहां क्यों आये हैं पता है इंडियन असोसेशन के मीटिंग में फैसला हुआ है कि मैं भरत नाटम करूंगी केंद्र मंत्री और बड़े काम फर्मा रहा है डॉक्टर लोग भी बिमार होते हैं क्या देखो अरू शादी हो गई है इसका मतलब यह नहीं कि राश्री के टैलेंट को हम बढ़ावा ना दे इंडियन असोसीएशन के प्रोग्राम में अगर डांस करने को मिले तो यह तो बहुत बड़ी बात है हमारी राश्री तो है ही टैलेंटेड मेक अप कॉस्टूम प्रॉप्स सभी के शॉपिंग करनी है हम कम से कम बीस दिरहम में काम चला लेंगे है न इस प्रोग्राम से राश्री को एक्स्पोजर मिलेगा उसके सामने अमाउन कम है उसके बाद पाठी में हम लोग सब मिलके डांस कर करने वाले एक बात बताओं लोग कहेंगे कि कला निकेतन के राश्री के पती हैं डॉक्टर अरून रियसल करने के लिए और प्रोग्राम को एरेंज करने के लिए कुछ कैश तो हाथ में चाहिए बैंक के क्रेडिट कार्ट से पेमेंट करते वक्त बहुत बेज़ती हुई थ दुनिया में इतनी सारी लड़किया थी सबको छोड़कर इस बंदरिया से शादी करने की नौबत आवी कि वेनु भई से मिलना है कैसे हो भई क्या हुआ तुम्हारी गाड़ी का है बटा कोई कंप्लेन है क्या गाड़ी के लिए नहीं कंप्लेन मेरी है निंजन और कियर बॉक्स पूरा बिगड़ चुका है विनु भाई आज का काम खत्म करके हम एक साथ जाएंगे मैं भी आ रहा हूं कैंप में हम सबको साथ मिले बहुत दिन हो गया ना कोने दो ना आज चंद्रभाई के घर का मोहर था गाव में उसी के एक पार्टी है चंद्रभाई की तरब से हो सकता है दारू आरू भी हो आँपे कोई प्र तिननाँ उसे बहुत राह्षओाई्प झार्टी के उसी कजए भी हो गाज ओत्र समानाँपर जिए ना खत्म कार्टी हो अएग्री गुषत उत्र जार्ब प्रिका मुश भी प्रिका ना खत्याए कि अब किया आद आद हद हो से हो थाद हो अरवन अरण स्वरी बॉन भाई है चैजिए तुम सब को मुझे बचाने की जुरूरत नहीं है तुम जब यहां तकलीफ में थे तो मैं मौज मस्ती कर रहा था वैसे तो एक डॉक्टर भगवान का रूप होता है पर मैं नालायक हूँ करजा लेके मैं लोगों को धोखा देता रहा जरूर इस पड़ी तो मारा भी बहुत पीटा बेरहम बना मैं अच्छा इंसा नहीं हूँ मैं आरूर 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 सॉरी विनु भाई कल रात मैं पीकर कुछ ज्याता ही बोल गया कोई बात नहीं बटा इतनी बड़ी प्राप्लम तुम अपने दिल में लेकर के जी रहे थे बटा कम से कम एक बार मुझे बताते तुसी कल रात को जिसने पाटी दी थी उस चंदरा भाई ने 27 साल इसी दुबे मेरे करके बहुत मेहनद किये उसने और अब जाकर के उसने तीन एकड़ जमीन खरी दिये गाउ में मुझे भी यहां पे आयल अब गुनीस साल बीच चुके है मैं भी मज़े कर सकता था बेटा मन तो होता ही है ना बेटा लेकिन गाव में रोज के रोज जब पैसो के दिक्कत से जोचते वे लोग याद आते हैं ना बेटा तो दिल भर जाता है बेटा लेकिन सब कुछ भूला करें हां काम में 20 तरा दिन रात मेरे बुरे दिनों में मदद करने वाली तुम्हारी मा सुशीला ही रही है बेटा मैं उनका असान कैसे भूल सकता हूँ जब तक तुम्हें आ पे हो तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी बेटा ये मेरा वादा है बेटा तुमसे अरे विनु भाई मेरी जो परिशानी है वो आप ठीक नहीं कर सकते अब तुम्हारे उपर बैंक का जो सारा कर्ज है उसे चुकाने की यौकाद तो मेरे में नहीं है बेटा लेकिन कोशिश करू मैं जो कुछ मदद हो सकती है मुझसे हुआ है क्या हुआ नहीं हुआ ना अब बेटा नहीं हुआ ऐसा तो नहीं किया सकते सब कुछ ठीक करने में लगबग 18 मेने लग जाएंगे बटा अब लोन ठीक से नहीं भरा ऐसे कस्टमर को जेल भेजने में बैंक जादा दिल्चस्पी नहीं लेती लोन अमाउंट पर बैंक पर डिसकाउंट देकर सेटलमेंट करना चाहती है और इस समय बैंक मों इसकीम चल रही है बटा लोन के जो भी पैसे बचे होंसे 18 मेने के अंदर चुका दो बटा और इसके पहले का जो भी पेमेंट धाने चुका दी है बस अगले बहने से बिना चुके इन किष्टों को चुका देना और देखो अगर आगे से गलती की तो परशानी बढ़ सकती है बेटा तुमारी आप कर पूरे रात कहां थे हॉस्पिटल में इमर्जनसी केस था सॉरी कल बोलना भूल गया कॉल करना चाहिए था तुम चाय बना दो मुझे काम से बाहर जाना है मेरे वापस आने से पहले तुम तयार रहना फिर साथ कई घूमनी जाते हैं मैं चाय बनाती हूं हुआ हुआ है माया माया वाट हैपेंड सॉरी इट्स ओके हां तुम बिमारों मैंने सुना अर्यू ओके यहां आइम ओके तुम यहां पर नहीं थे तो क्या-क्या हुआ तुम्हें पता है मॉर्फिन ओवर्डोस की वज़े से माया क्रिटिकल हो गई थी उस वक्ट ड्यूटी पर नर्स लक्षमी थी इतनी इरेस्पॉंसिबल मैनेजमेंट ने उसे डिस्मस कर दिया तो फिर माया वो चली गई है ओवर्डोस की कॉम्प्लिकेशन की वज़े से वो मरने से बच गई लेकिन गुस्से में वो हॉस्पिटल छोड़के चली गई मैंने उसा समझानी की बहुत कोशिश की लेकिन वो नहीं मानी उसने ये कहा कि हॉस्पिटल की ट्रीटमेंट से उसका भरोसा उठ गया है पर मुझे यकिन नहीं होता पहली बार मैंने माया को इस तरह बदले हुए अंदास में देखा अरून इसलीं कह रही हूँ एक पुझने वाला दीपक जैसे जोर से जलता है ऐसा तेज था उसके चेहरे बाद मेरा राउन का समय हो गया है तुम आज से जॉइन कर लो नहीं मैं कर आता हूं एक बात तो बोलना ही भूल गई माया तुम्हारे और राश्ट्री के लिए कुछ गिफ्ट लेकर आई थी उसने कहा था कि तुम राश्ट्री को ये दे दे ना हुआ झाल झाल टाइम हो गया है चलते हैं लक्ष्मी अन्जाने में कुछ भूल हो गई हो तो मुझे मार्फ कर देना प्लीज हुआ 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 मैं कपका ले चुकी हूँ यह तो बस एक बहाना बन गया है दाट सिट जाना ही है हाँ येस मैं ड्रॉब करता हूं नहीं मैं टाक्सी से चली जाओंगी भne ये से गी लाओंगी कियो हुआ कि भाओंगी हें बदसी कि भी तुको करिशनो मैं और भी दो अ नह हम वचे हो बनाट़ की प्यख़熟ाऒ ये कि अ ढmeraुन कब तूह फसिए त extend सक्वारओंगी. बburstब मैं वizione है त लेख़मी जङए लेए दायं भूह हूं लेख़मारात, लेख़मे जड़तित लेख़ति लेख़तित लेख़तित लेख़तिती है। लक्षमी प्लीज डोंट कॉर्स मी मैंने तुमसे कभी नफरत नहीं की तुम्हें कभी भूलूंगी भी नहीं बाई कर दो मैं धून जुम्हë प्ष्mor कर दो हलो यह सब मेरे बैग में क्या रखा है तुमने सामने से देता तु तुम नहीं लेती इस वज़े से बैग में रखा एक बड़े लक्ष को अंजाम देने के लिए तुमारी मा ने यहा भेजा था तुम खाली हात यहां से नहीं जा सकती बहुत कीमती निकलेस है वो तुम्हारे गाउं के गरीब मासुम लोगों के इलाज के लिए जितनी जरूरत है उतना पैसा जमा करने की आउकाद उस निकलेस में है उसका जो पुन्य है वो मुझे नहीं चाहिए वो अमानत किसी और की है सुझा सब्सक्राइब कर दोगों के लिए सब्सक्राइब करें है जा और मैं आख वाकुछाँ यह यह उस्या वाइक्स आटाइब दून लाइफ you think that I'm detached from life I love my life I have no regrets about the past I'm not anxious about my future I'm living in the present इस दुनिया में तुम्हारा सबसे ज्यादा लगाव इस नेकलेस से हैं मतलब मुझसे भी ज्यादा क्या हो गया आपको ऐसा क्यों बोल रहे हो कि तुमने कभी इस नेकलेस से ज्यादा मुझसे प्यार किया है क्या है? कि अव yakश hm चाजए खेता घ्क को कि एिवाथ खेता तो अ व्हूं कि खुल चै तो खुल वे भुल विह refers है एम भलत उतल में कि मुझ ब ब ब बी destुख्घ है सारी